Use to insert movies from a file, a CD or clips in MS PowerPoint. MS PowerPoint में जो अगर कोई हमें मूवी इंसर्ट करनी है फाइल से तो कौन से ग्रुप में जाना पड़ेगा, कौन से ग्रुप का इस्तेमाल करते हैं हम अगर हमें एम एस पावर पॉइंट में क्या है सीडी या क्लिप को या फाइल मूवी को इंसर्ट करना है तो कहाँ, मीडिया क्लिप में। और मीडिया क्लिप में जाने के बाद ही हम इंसर्ट कर पाते हैं मूवीज़ को फाइल से, कहीं सीडी से या क्लिप बोर्ड, बोर्ड से। Which is use to return the first slide during the slide show. जब आपका स्लाइड शो चल रहा होता है तो आपको रिटर्न करना है फर्स्ट स्लाइड में, तो कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करके आप पहुँच सकते हैं फर्स्ट स्लाइड में, तो कब है फिगर वन प्लस इंटर। जब फिगर वन प्लस इंटर करेंगे हम तो जब हम, आप स्लाइड शो आपका चल रहा होता है तो आप फर्स्ट स्लाइड में आना चाह रहे हैं तो फिगर वन प्लस इंटर करेंगे तो फर्स्ट स्लाइड में पहुँच जाएँगे। What is the by default PowerPoint standard layout. जो बाय डिफॉल्ट पावर पॉइंट का स्टैंडर्ड लेआउट रहता है तो कौन सा जो कौन सा लेआउट है, तो टाइटल स्लाइड। जो सबसे पहले कौन सी स्लाइड रहती है, टाइटल स्लाइड रहती है। ये बाय डिफॉल्ट जो इसका लेआउट है, स्टैंडर्ड लेआउट है पावर पॉइंट का। To resume the slide show in in PowerPoint, अगर आपको रिज्यूम करना है, पावर पॉइंट को रिज्यूम करना है तो कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं हम, तो control shift plus five, shift plus five का इस्तेमाल करके हम क्या उसको रिज्यूम कर सकते हैं एम एस पावर पॉइंट में स्लाइड शो को। तो एफ शिफ्ट प्लस ग्यारह, जो शिफ्ट प्लस ग्यारह है इसका हम इस्तेमाल किसके लिए करते हैं, न्यू वर्कशीट के लिए। ये न्यू वर्कशीट कहाँ, एक्सेल की बात हो रही है यहाँ, न्यू वर्कशीट के लिए यह बात हो रही है जहाँ एक्सेल का। ये शॉर्टकट की इसके साथ रिलेट कर सकते हैं आप। और F shift plus F three, इसका, इसको जब हम प्रेस करते हैं तो किसके लिए ओपन क्या करना है, ओपन, ओपन फार्मूला विंडो। ये किसमें है, ये बात भी हो रही है एक्सेल की, फार्मूला विंडो। ये दोनों क्या है, शॉर्टकट की किसी किसकी है, एक्सेल की है। हमें एक साथ में लेके चलना है, पावर पॉइंट कर रहे हैं हम, पावर पॉइंट का टॉपिक कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ में रिलेट कर सकते हैं हम एक्सेल के भी। तो हमें कोई भी पूछ सकता है, जरूरी नहीं है कि पावर पॉइंट से पूछेगा, उससे एक्सेल से पूछ सकता है। वो भी jkssb में एक सिलेबस में है, एक टॉपिक है Excel, M S Excel. To end the slide show in PowerPoint, अगर आपको एंड करना है स्लाइड शो को पावर पॉइंट में तो कहाँ जाना पड़ेगा, एस्केप। जब एस्केप करोगे आप, एस्केप प्रेस करोगे तो आपका जो स्लाइड शो है वो एंड हो जाएगा। Which file format can be added to a PowerPoint show, कौन सा जो फाइल फॉर्मेट है ऐड कर सकते हैं हम पावर पॉइंट शो में, तो कौन सा है, डॉट जी आई एफ कर सकते हैं, डॉट जे पी जी कर सकते हैं, डॉट डब्ल्यू ए वी कर सकते हैं। तो ऑल ऑफ द अबव, ये सब जो है इसको ये फॉर्मेट है, इससे हम क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं पावर पॉइंट शो में।
Time, Times New Romans Cambrai Arial are the example of, ये किसकी एग्जाम्पल है? ये फॉन्ट फेस की एग्जाम्पल है। ये किसकी एग्जाम्पल है? ये फॉन्ट फेस। आपका कौन सा, आपको जब आप लिख रहे होते हैं, प्रेजेंटेशन बना रहे होते हैं, तो आपका कौन सा फॉन्ट चाहिए उसकी एग्जाम्पल है, इसमें फॉन्ट रहते हैं। Which is defined as an object that perform the slide when we click the mouse. जब ये कौन सा ऑब्जेक्ट है जो परफॉर्म करता है स्लाइड, जब हम क्लिक करते हैं तो क्या किसके ऊपर, माउस के ऊपर से क्लिक करते हैं तो कौन सा ऑब्जेक्ट से स्लाइड परफॉर्म होता है, तो कौन सा है, trigger. Which of the following use to centre paragraph. अगर आपने पैराग्राफ लिखा है उसको सेंटर में लाना है तो उसकी शॉर्टकट की कौन सी है, तो किसकी है शॉर्टकट की, उसकी है कंट्रोल प्लस ई। जब कंट्रोल सेलेक्ट करोगे आप, सेलेक्ट करने के बाद प्रेस करोगे कंट्रोल प्लस ई को, तो जो आपका पैराग्राफ है सेंटर में आ जाएगा, पेज के सेंटर में आ जाएगा। Which is use to change case of letter in in a PowerPoint. जो चेंज केस ऑफ लेटर हम पावर पॉइंट में इस्तेमाल करते हैं उसका कौन सी शॉर्टकट की है, तो आंसर हमारा shift plus three. Shift plus three जब हम प्रेस करते हैं तो चेंज केस ऑफ लेटर, जो लेटर है उसका जो चेंज हो जाता है केस हो सक, हो जाता है उसमें। अगर चेंज केस ऑफ क्या है पूछा गया, चेंज केस ऑफ लेटर। अगर इसी में अगर एक और है एक्सेल की बात करते हैं, इसमें एक्सेल में क्या है, शिफ्ट प्लस थ्री प्लस जब करेंगे हम, शिफ्ट प्लस एफ थ्री जब प्रेस करेंगे हम तो क्या होगा हमारा जो ओपन है formula window, open formula window, formula window open होगा। इसको भी इसके साथ रिलेट कर सकते हैं। Which, which of the following is not a animation effect. इसमें एनिमेशन इफेक्ट कौन सा नहीं है, तो एनिमेशन इफेक्ट कौन सा नहीं है इसमें, पेयर जो एनिमेशन इफेक्ट है, फेड है और व्हील है। ये ट्रांसलेट जो इसका is not animation effect of PowerPoint. What is the keyboard shortcut to create a blank presentation. अगर आपको ब्लैंक प्रेजेंटेशन क्रिएट करना है तो आपको कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं आप, तो हमारा आंसर रहा control plus N. Control plus N जब प्रेस करेंगे तो जो हमारा पावर पॉइंट में जो ब्लैंक प्रेजेंटेशन है उसको हम क्रिएट करते हैं। और control plus, control plus M ये किसका है, ये है हमें क्या करना है, कंट्रोल प्लस इंसर्ट करना है। इंसर्ट, इंसर्ट किसको करना है, स्लाइड शो। अगर हमें इंसर्ट करना है स्लाइड को तो हम क्या करते हैं, कंट्रोल प्लस एम का इस्तेमाल करते हैं। अगर ब्लैंक प्रेजेंटेशन करना है तो कंट्रोल प्लस एन का इस्तेमाल करते हैं। इसको थोड़ा ध्यान से समझ लेना, क्योंकि इसमें कंट्रोल प्लस एन और कंट्रोल प्लस एन, एन में जो दिया गया है शॉर्टकट की।
What does the dot box marked in the MS PowerPoint? जो डॉट बॉक्स रहता है, जो एम एस पावर पॉइंट मार्क रहता है, वो क्या करता है, किसका काम करता है? जो प्लेस होल्डर का काम करता है। जो डॉट बॉक्स है मार्क किया हुआ है एम एस पावर पॉइंट में, क्या है कि प्लेस होल्डर है। What does the question mark in the MS PowerPoint window represent? जो क्वेश्चन मार्क्स रहता है, क्वेश्चन मार्क्स रहता है जो एम एस पावर पॉइंट में, तो वो रिप्रेजेंट क्या करता है, वो क्या करता है, मेनू बॉक्स को, मेनू बॉक्स को रिप्रेजेंट करता है question marks. Which steps will you use to view a slide show? अगर आपको स्लाइड शो देखना है, व्यू करना है, तो आपको क्या कौन कौन से स्टेप अपनाओगे? अगर व्यू में जाओगे उसके बाद स्लाइड शो में जा सकते हैं आप, स्लाइड शो में जाओगे उसके बाद व्यू शो कर सकते हैं आप। ये दोनों ऑप्शन है ये सही है, दोनों ऑप्शनों की वजह से हम व्यू कर सकते हैं स्लाइड शो को। On which slide of the MS PowerPoint window does the animation pane appears? जो एनिमेशन पेन अपेयर है वहाँ दिखता है वो हमें, हमें राइट साइड में दिखता है, राइट साइड विंडो के राइट साइड में दिखता है animation pane appear. What happen on pressing the control plus W combination key in MS PowerPoint? MS PowerPoint में हम जो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का इस्तेमाल करते हैं तो क्या होता है, तो क्या होता है जो क्लोज हो जाती है हमारी क्लोज फाइल। क्लोज फाइल करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का इस्तेमाल करके फाइल कोई भी है उसको क्लोज हो जाता है। Which of the combination key use to open a presentation? अगर आपको ओपन करना है प्रेजेंटेशन को तो एम एस पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन को ओपन करना है तो किसका इस्तेमाल करोगे? Control plus O. Control plus O open के लिए, और जे इसके लिए है ब्लैंक प्रेजेंटेशन के लिए, ब्लैंक प्रेजेंटेशन के लिए। और इसका है कंट्रोल प्लस एम, क्या करना है, इंसर्ट, क्या करना है, स्लाइड करना है, इंसर्ट करना है, इंसर्ट स्लाइड के लिए। Identify the shortcut key to delete one word to the left of the cursor in MS PowerPoint. अगर एम एस पावर पॉइंट में जो कर्सर के लेफ्ट साइड में वर्ड को डिलीट करना है तो हमें दिए गए ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन है, तो उसमें हम क्या करेंगे, कौन सा वर्ड जो है डिलीट करना है, डिलीट करने करेंगे तो स्पेस, जब स्पेस प्रेस करेंगे हम तो जो कर्सर के लेफ्ट साइड में वर्ड है वो डिलीट हो जाएगा। What is the shortcut key for spell check in MS PowerPoint? MS PowerPoint में स्पेल चेक करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की है, कौन सा है, एफ सेवन। एफ सेवन यह है स्पेल चेक करने के लिए। तो अगर एफ फोर की बात करें तो एफ फोर में क्या है, रिपीट करना last command, repeat last command, last command को रिपीट करना है तो हम प्रेस करेंगे एफ फोर। और एफ फाइव, एफ फाइव का इस्तेमाल करते हैं एफ फाइव का रिफ्रेश के लिए, या क्या करना है, जो प्रेजेंट जो पावर पॉइंट में जो हमारा प्रेजेंटेशन है उसको स्टार्ट करने के लिए, के, के लिए स्टार्ट करने के लिए, प्रेजेंटेशन को स्टार्ट करने के लिए। अगर रिज्यूम करना है उसको तो shift plus, shift plus F five करेंगे, और स्टार्ट करना है तो सिंगल एफ का इस्तेमाल करेंगे। In, in PowerPoint we can replace a font of all slide with another font using the option. कौन से ऑप्शन में जाके हम जो फॉन्ट है सभी स्लाइडों का चेंज कर सकते हैं, तो किसमें फॉर्मेट जाओगे उसके बाद रिप्लेस फॉन्ट। जब एक फॉन्ट चेंज कर दिया तो सभी स्लाइडों का फॉन्ट चेंज हो जाएगा। Shortcut to start slide in M S PowerPoint में, वो शॉर्टकट की है स्लाइड शो का एम एस पावर पॉइंट में, वो कौन सा है, तो शॉर्टकट की है स्टार्ट का क्या है एफ फाइव। एफ फाइव क्या है, ये शॉर्टकट की है। और एफ ग्यारह की बात करते हैं तो चार्ट विंडो ओपन करने के लिए, चार्ट विंडो ओपन कर लेंगे, chart window, chart window open करने के लिए किसमें, एक्सेल की बात हो रही है यहाँ, एक्सेल में ये शॉर्टकट की है। और एफ टू क्या है, ये बिगिनिंग ऑफ द, अगर बिगिनिंग करना है, स्टार्ट से बिगिनिंग, बिगिनिंग करना है of PowerPoint presentation.
Which famous temple of Jammu and Kashmir is also known as रुपये वाला मंदिर? वो कौन सा टेंपल है जम्मू कश्मीर का जिसको, जिसको कहते हैं रुपये वाला मंदिर कहते हैं, वो कौन सा टेंपल है? तो कौन सा टेंपल है वह? वो है पंचबख्तर टेंपल। जो पंचबख्तर टेंपल है इसको कहते हैं रुपये वाला मंदिर। ये 1687 से लेके 1703 के बीच बनाया गया था। किसके, किसके द्वारा बनाया गया था? राजा गजय सिंह, राजा गजय सिंह के द्वारा बनाया गया है। ये माता लक्ष्मी और माता लक्ष्मी और नारायण का टेंपल है, लक्ष्मी और नारायण भगवान का टेंपल है। यह रघुनाथ टेंपल है, ये महाराजा गुलाब सिंह के द्वारा इसको नींव रखा गया था, लेकिन इसको कंप्लीट बना किया गया था महाराजा रणवीर सिंह के द्वारा। 1851 में नींव रखा गया था, लेकिन कंप्लीट किया गया था 1857 में महाराजा रणवीर सिंह के द्वारा। जो मार्तंड का टेंपल है ये है अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में है, अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में है जम्मू कश्मीर में। ये ललित आदित्य के द्वारा बनाया गया था, ललित आदित्य। इसको ललित आदित्य को समुद्रगुप्त ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है। ये रणवेश्वर टेंपल है, ये रणवीर सिंह के द्वारा बनाया गया था 1880, 1880 के बीच रणवीर, रणवेश्वर टेंपल रणवीर सिंह के, महाराजा रणवीर सिंह के द्वारा बनाया गया था। ये कौन से भगवान के लॉर्ड शिवा का टेंपल है। रणवेश्वर टेंपल किसमें है? लॉर्ड शिवा की डाइटी है।
तो हमें पूछा गया था रुपये वाला मंदिर कौन सा जो जम्मू में है वो कौन सा मंदिर है, वो है Panchvaktra temple. Mughal ruler used to stay at Thana Mandi, the this place is located at which district of Jammu Kashmir. जो मुगल रूलर थे ये स्टे करते थे थाना मंडी में, तो उस प्लेस को, वो प्लेस थाना मंडी कहाँ पे है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में है जम्मू कश्मीर में, तो कहाँ पे है ये, ये है हमारा रजौरी में। कहाँ पे है, रजौरी में। रजौरी में जो है स्टे करते थे मुगल एम्पायर, कहाँ, थाना मंडी में। भीम फोर्ट is also known है, जो भीम फोर्ट है इसको कौन सा फोर्ट कहा जाता है, रियासी फोर्ट भी कहा जाता है। भीम फोर्ट, फोर्ट को क्या कहा, कहा जाता है, रियासी फोर्ट भी कहा जाता है। The famous shrine of Nag Sheshnag is located on the bank of which lake. जो फेमस श्राइन है हमारी शेषनाग, ये कौन सी नदी, कौन सी लेक के किनारे पे है? शेषनाग जो श्राइन है ये कौन सी लेक के किनारे है, वो है मानसर लेक के किनारे। मानसर लेक और सुरुईसर लेक, मानसर लेक और सुरुईसर लेक, सुरुईसर लेक ये दोनों कहाँ पे हैं, ये है सांबा में पड़ती हैं, ये सांबा डिस्ट्रिक्ट में पड़ती हैं। लेकिन ये वेट लैंड है, कंजर्वेशन है, क्या है, wet land conservation, wet land. Among the following option which group of island in India is known known for being of coral origin. वो कौन सी दिए गए आइलैंड में से कौन सी ऐसी आइलैंड है उसका ओरिजिन कैसे हुआ है, कोरल ओरिजिन है उसका, वो कौन सी है, लक्षद्वीप आइलैंड। जो लक्षद्वीप आइलैंड है ये इसमें कितनी है, 36 आइलैंड है इसमें टोटल कितनी है, 36 आइलैंड है, और इन्हीं को कोरल ओरिजिन हुआ है इन आइलैंड का। अंडमान और निकोबार को 10 डिग्री जो 10 डिग्री ये है चैनल उसको सेपरेट करता है। जो मजोली आइलैंड है ये कहाँ पे है, असम में है, और कहाँ पे है ये, ये ब्रह्मपुत्रा रिवर के बीच, ब्रह्मपुत्रा जो रिवर है उसी के बीच में है ये एक रिवर आइलैंड है, मजोली एक रिवर आइलैंड है। और व्हीलर आइलैंड, व्हीलर आइलैंड, आइलैंड को क्या कहते हैं, A P J Abdul Kalam, Abdul Kalam रखा है। व्हीलर आइलैंड का नाम क्या है, ए पी जे अब्दुल कलाम का के नाम पे रखा है व्हीलर आइलैंड का नाम। Which, which states tourism clinched family holiday destination award, वो कौन सी स्टेट है जिसको प्राप्त हुआ है फैमिली हॉलीडे डेस्टिनेशन अवार्ड, तो कौन सी है, वो हमारी जम्मू एंड कश्मीर जो स्टेट है इनको प्राप्त हुआ है फैमिली हॉलीडे डेस्टिनेशन अवार्ड।
In in Kashmir valley 500 feet tall artificial waterfall will be built at which of the following place. Kashmir valley में जो 500 फीट जो है टॉल लंबा जो आर्टिफिशियल आर्टिफिशियल वाटरफॉल बनाया गया है, ये कौन सी प्लेस में है? तो कौन सी है ये? ये है गुरेज वैली में। तो कहाँ पे है? गुरेज वैली में बनाया गया है ये 500 feet waterfall. Changthang wildlife sanctuary is located in which of the following state of India. जो चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो कहाँ पे है, ये कौन सी स्टेट में है? तो कहाँ पे आती है ये स्टेट में है, यूटी में है? तो हमारे लद्दाख यूटी में है चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो jammu kashmir में कौन सा है ये? दक्षगाम नेशनल पार्क भी है, दक्षगाम नेशनल पार्क ये Kashmir में है। Silkyara Varkota tunnel is located है। जो सिल्कयारा वरकोटा टनल है ये कहाँ पे स्थित है? तो कहाँ पे स्थित है ये? उत्तराखंड में। ये कौन सा है? इसमें क्या हुआ था? इसमें जो ये कितना टनल है? 4.5 किलोमीटर का टनल है। इसमें जो चार धाम प्रोजेक्ट बनाया गया है, चार धाम प्रोजेक्ट है, उसी प्रोजेक्ट के अंदर आती है सिल्कयारा वारकोट टनल। और इसमें 41 जो वर्कर थे ट्रैप हुए थे, 41 वर्कर हैं जो अभी ट्रैप हुए थे, वो 17 दिन के बाद इनको निकाला गया था। वही टनल है सिल्कयारा वारकोट टनल, उत्तराखंड में है ये। Saffron of which district of Jammu and Kashmir has been given the tag of geographical indication. जो सैफरान को एक जम्मू kashmir के जियो जियोग्राफिकल इंडिकेशन उसको जीआई टैग मिला है, वो कौन से डिस्ट्रिक्ट के सैफरान है? वो है हमारे किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट का। किश्तवाड़ का जो सैफरान है, किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में जो सैफरान उगाया जाता है उसको हमारा जीआई टैग मिला है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला है। जो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग है ये एक साल मिल, एक बार मिल जाए तो 10 साल के लिए रहता है, उसके बाद इसको आगे बढ़ाया जाता है या ख़त्म किया जाता है, लेकिन इसका जो पीरियड है 10 साल का है। 10 एक बार मिल गया तो 10 साल इसका जियो टैग मिलेगा उसको GI. Which company will develop green hydrogen mobile station in Ladakh? वो कौन सी कंपनी ने डेवलप किया है green hydrogen mobility mobility station in Ladakh? वो कौन सी है? जेनसोल कंपनी है। इसके द्वारा जो स्थापित किया गया है, डेवलप किया गया है green hydrogen mobility station in Ladakh. Which disease caused by the Salmonella pullorum? वो कौन सी डिजीज तैयार होती है सल्मोनिलिया पुलोरम से? तो वो कौन सी है? Flu thyroid.
In which state in India first solar roof cycling track has been built? कौन सी स्टेट में जो है इंडिया का पहला जो है सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक बनाया गया है, तो वो कौन से है? हैदराबाद में। कहाँ पे है? हैदराबाद में। The Mudumalai National Park is located at which of the following state? जो मुदुमलाई नेशनल पार्क है कौन सी स्टेट में है जी? ये है हमारे तमिलनाडु में। और तमिलनाडु में क्या है? भारतीय नृत्यम, भारतीय नृत्यम जो क्लासिकल डांस है हमारा, कहाँ का है? क्लासिकल डांस है भारतीय नृत्यम तमिलनाडु का। Phobos and Deimos are the natural satellite of which planet in the solar system? जो फोबियोस एंड डेमोस है ये नेचुरल सैटेलाइट है कौन से प्लैनेट का है? फोबियस और डेमोस ये किसके हैं? मार्स के। किसके हैं? मार्स के दो नेचुरल सैटेलाइट हैं। और मार्स को ही हम क्या कहते हैं? रेड प्लैनेट कहते हैं। मार्स को क्या कहते हैं? रेड प्लैनेट कहते हैं। रेड प्लैनेट के जो अर्थ का सैटेलाइट है कौन है? मून है। मून जो है एक नेचुरल सैटेलाइट है अर्थ का। और वीनस को क्या कहते हैं? Evening star, evening star and morning star, morning star कहते हैं वीनस को। जो जुपिटर है ये लार्जेस्ट प्लैनेट है ऑफ सोलर सिस्टम का, लार्जेस्ट प्लैनेट है सोलर सिस्टम का। Which is the largest artificial port in India? जो सबसे लार्जेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट है इंडिया का वो कौन सा है? तो कौन सा हमारा आर्टिफिशियल पोर्ट है? वो है चेन्नई। कहाँ पे है चेन्नई? चेन्नई जो पोर्ट है ये कहाँ आता है? इनोरा, चेन्नई और टूटीकोरन। ये टूटीकोरन ये कहाँ पे है? ये तमिलनाडु में आते हैं। ये पोर्ट कहाँ पे है? तमिलनाडु में है, ईस्टर्न घाट के ऊपर। वो विशाखापट्टनम है, ये आंध्र प्रदेश में है। विशाखापट्टनम कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है। और पारादीप पोर्ट है एक, पारादीप, पारादीप पोर्ट है ये कहाँ पे है? उड़ीसा में आता है। और कलकत्ता पोर्ट कलकत्ता में आता है। पोर्ट कहाँ है? कलकत्ता में है। और उसके बाद कौन सा आता है? एक कोची पोर्ट है, कोची पोर्ट है ये है कहाँ पे आता है? ये केरला में। और कर्नाटका में कौन सा पोर्ट आता है? कर्नाटका में आता है हमारा, कर्नाटका में न्यू मैंगलोर। कर्नाटका में कौन सा है? न्यू मैंगलोर है। कर्नाटका के बाद हम बात करते हैं गोवा की, तो मुरमुम गोवा, गोवा में कौन सा आता है? गोवा में, गोवा में है मुरमुम गोवा, मुरमुम गोवा। ये पोर्ट कहाँ पे है? गोवा में है। और मुंबई में, मुंबई पोर्ट और नावा सेवा पोर्ट कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। मुंबई पोर्ट एंड नावा सेवा, ये, ये कहाँ पे है? ये महाराष्ट्र में है। और कांडला पोर्ट, कांडला पोर्ट कहाँ? गुजरात में आता है। कांडला पोर्ट कहाँ पे है? ये गुजरात में है। ये हमारे पोर्ट हैं। In which tourist place Kolahoi glacier is located? जो कलोही ग्लेशियर है ये कौन सी, कौन सी प्लेस में है? तो कहाँ पे है कलोही ग्लेशियर? पहलगाम में। जो कलोही ग्लेशियर से कौन सी रिवर ओरिजिनेटर होती है? लिदर रिवर। जो लिदर रिवर है कहाँ से ओरिजिनेटर होती है? कलोही ग्लेशियर से। ये लार्जेस्ट ग्लेशियर है, लार्जेस्ट ग्लेशियर कहाँ का है? श्रीनगर का। श्रीनगर का लार्जेस्ट ग्लेशियर है ये Kolahoi glacier. What is the official language of UT J and K? UT J and K की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो कौन सी है? यूटी के है, इंग्लिश है, हिंदी है, उर्दू है, डोगरी है, उसमें कश्मीरी आती है, इंग्लिश है। ये हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज है यूटी जे एंड के की। तो इसमें रहा हमारा answer all of the above. Which pass connect Jammu and Kashmir with Ladakh? वो कौन सा पास है जो कनेक्ट करता है जम्मू कश्मीर को लेह के साथ में? तो वो कौन सा है? जोजिला पास। जोजिला पास कनेक्ट करता है जम्मू कश्मीर को लेह के साथ में। जो नथुला पास है ये कहाँ पे है? सिक्किम में है। ये कनेक्ट किसको करता है? ये कनेक्ट करता है तिब्बत के साथ में। जो रोहतांग पास है ये हिमाचल प्रदेश और किसको कनेक्ट करता है? तिब्बत को साथ। जो सिपकला पास है ये लाहौल समिति को, लाहौल समिति, लाहौल स्पीति वैली को कनेक्ट करता है। Which of the following place is known as the gateway of Kashmir valley? Kashmir valley के लिए गेटवे कौन सा है इसमें? तो कौन सा है? Banihal pass is the gateway of Kashmir valley.
Top hill resort is located in. जो पत्नी टॉप हिल रिसोर्ट है ये कहाँ पे स्थित है हमारे? तो कहाँ पे है? उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ पे है? उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में है Patni top hill resort. Jasrota was founded by, जो जसरोटा है जिस फाउंड किया गया था, निर्मित किया गया था, किसके द्वारा किया था? जस देव के द्वारा। जो देव डायनेस्टी के राजा थे जस, उनके द्वारा इसको फाउंड किया गया था जसरोटा को।
Dash dash fort by built by Mian Hathu in the mid of nineteen century. जो नाइनटीन सेंचुरी के मिड में, जो बीच में जो बुल्ट मियान हाथों के द्वारा कौन सा फोर्ट बनाया गया था, वो है दानीदार फोर्ट। ये दानीदार फोर्ट कब बनाया गया था? ये 1846 से लेके 1856 के बीच इस बनाया गया था। कौन से, कहाँ पे है ये? रजौरी में, Danidar fort. Peer Kho temple is located in, जो पीर खो का टेंपल है ये कहाँ पे स्थित है? तो कहाँ पे है ये? जम्मू में। Which place is known as the orchard of Ladakh? वो कौन सी जगह है जिसे ऑर्चर्ड ऑफ लद्दाख कहा जाता है? वो है नुब्रा वैली। कौन सी है? नुब्रा वैली। जो नुब्रा वैली है, जो आर्कोलॉजिकल साइट ऑफ व्यू से जो लद्दाख की लिया गया है वो है नुब्रा वैली को ही, ये आर्कोलॉजिकल साइट है ये Nubra valley. Gurdwara Sundar Singh is located in, जो सुंदर सिंह गुरुद्वारा है ये कहाँ पे स्थित है? ये है जम्मू में। Kud is famous for its sweets, जो कुद है ये फेमस अपनी स्वीट्स के लिए, मिठाई के लिए फेमस है, प्रसिद्ध है। और कौन सी मिठाई के लिए? पिस्ता। किसके लिए है? पिस्ता के लिए। Dash dash is considered as the most important Hindu pilgrim centre in Kashmir after the holy Amarnath cave. Holy Amar, जो अमरनाथ केव है उसके बाद जो Kashmir में जो प्रसिद्ध हिंदू टेम्पल है, जो पिलग्रिम्स है, वो कौन सा है? तो वो कौन सा है? हीर भवानी टेम्पल है। पहले नंबर में कौन सा था? अमरनाथ केव आती है, अमरनाथ की जो केव है वो प्रसिद्ध है। और दूसरे नंबर में हिंदू पिलग्रिम्स क्या है? हीर भवानी टेम्पल है। जो रघुनाथ टेम्पल है, जो रघुनाथ टेम्पल किसके द्वारा बनाया गया था? ये महाराजा गुलाब सिंह के द्वारा इसका फाउंडेशन रखा गया था। गुलाब सिंह के द्वारा इसका फाउंडेशन रखा गया था 1851 में। इसको उसको कंप्लीट किसके द्वारा किया गया था? महाराजा रणवीर सिंह के द्वारा, महाराजा रणवीर सिंह के द्वारा, रणवीर सिंह के द्वारा इसको कंप्लीट करवाया गया था। जो परमंडल, परमंडल टेम्पल है ये कहाँ पे है? ये सांबा में है, सांबा डिस्ट्रिक्ट में है। परमंडल टेम्पल सांबा डिस्ट्रिक्ट में है। और माता वैष्णो देवी टेम्पल ये त्रिकुटा हिल्स में, जम्मू में कहाँ पे है? त्रिकुटा हिल्स के ऊपर। परमंडल टेम्पल इज लोकेटेड एट, कहाँ पे है परमंडल टेम्पल? ये है सांबा में। सांबा में कौन सी रिवर के किनारे है? ये देविका रिवर के किनारे। कौन सी है? देविका रिवर के किनारे, Devika river.
Which place is known as the land of llamas? कौन सी जगह को लैंड ऑफ लामास कहा जाता है? तो वो कौन सी जगह है? वो है Leh. Leh is also known as land of llamas. Which place is known as the gateway way of Ladakh? जो गेट वे ऑफ लद्दाख है वो जाना जाता है, वो कौन सी जगह को जाना जाता है? वो है द्रास। द्रास रिवर को क्या, द्रास को ही क्या कहा जाता है? गेट वे ऑफ लद्दाख कहा जाता है। जो द्रास रिवर है ये कौन से ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती है? ये मचोई ग्लेशियर से, मचोई ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती है। और साथ में इसमें एक द्रास रिवर, द्रास है, द्रास रिवर है और दूसरी कौन सी है? सिंध रिवर है। ये कौन से ग्लेशियर दोनों कहाँ से ओरिजिनेट होती है? ये होती है मच-, मचोई ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती है। और ये द्रास है ये कारगिल डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, कारगिल डिस्ट्रिक्ट में। Dash dash pass is gateway of Nubra as well the Shyok valley in Ladakh. वो कौन सा है पास है जो गेट वे बनता है नुब्रा वैली का और श्योक वैली का? तो कौन सा है? वो है हरदुंगला पास। हरदुंगला पास जो है ये गेट वे किसका है? नुब्रा वैली का है और श्योक वैली का है। जो खरदुंगला पास है ये किसको कनेक्ट करता है? मनाली और लेह को, मनाली एंड लेह को। जो उमलिंगला पास है ये वर्ल्ड का हाईएस्ट, वर्ल्ड का हाईएस्ट मोटरेबल रोड, रोड है, मोटरेबल रोड है Umlingla pass. Royal Leh play palace is situated, जो रॉयल ले पैलेस है ये कौन, कहाँ पे स्थित है? ये है सीमो हिल्स के ऊपर, टॉप ऑफ द सीमो, जो सीमो हिल्स है टॉप ऑफ द सीमो हिल्स के ऊपर जो है रॉयल ले पैलेस स्थित है जी। Monasteries and gompas is situated in place. ये मोनास्ट्रीज एंड गोम्पास ये कहाँ पे स्थित है? ये है लद्दाख में। कहाँ पे? लद्दाख में है जी। Which region of UT Jammu and Kashmir is famous for its valley? वो कौन सी रीजन है जम्मू कश्मीर की जो वैली के लिए प्रसिद्ध है? तो कश्मीर रीजन जो फेमस किसके है?
Ladakh was added to the Sikh empire by which military commander? जो लद्दाख को ऐड किया गया था सिख एम्पायर के, के साथ में कौन से मिलिट्री कमांडर के द्वारा? तो कौन सा है? जो जनरल जोरावर सिंह। जो जनरल जोरावर सिंह थे मिलिट्री कमांडर, इनके द्वारा जो है ऐड को, जो लद्दाख था इसको मिला लिया गया था सिख एम्पायर के साथ में। Which is also known as golden meadow. Golden meadow जाना जाता है, कौन सा पैलेस है वो, वो कौन सी प्लेस है? वो है सोनमर्ग। सोनमर्ग कहाँ पे? गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में है सोनमर्ग। जो पहलगाम है ये किसके लिए जाना जाता है? Valley of shepherd, valley of shepherd. जो ले है लैंड ऑफ लामास, किसके नाम से आता है? Land of llamas. Gulmarg meadow of flowers, meadow of flowers Baramulla district में है ये। Sanasar tourist spot was built by two village Sana and Sar of. जो सनासर टूरिस्ट स्पॉट है ये बनाया गया है दो विलेज के को मिला के बनाया गया है, तो वो कौन कहाँ पे है? जम्मू रीजन में है। ये जम्मू रीजन के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? ये जम्मू रीजन के कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? रामबन डिस्ट्रिक्ट में है, रामबन डिस्ट्रिक्ट में है। ये दो विलेज को मिला के बनता है हमारा सना, सनासर टूरिस्ट स्पॉट है। ये दो विलेज, विलेज में है ये सना और सर। इसके 20 किलोमीटर कौन सा है पिकनिक स्पॉट है? वो है पत्नी टॉप। पत्नी टॉप जिसके 20 किलोमीटर जहां जाएंगे हम तो वो है आता है पत्नी टॉप। पत्नी टॉप कहाँ पे पड़ता है? उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में है, उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में है पत्नी टॉप। ये एक टूरिस्ट स्पॉट है। Jhajjar Kotli is famous picnic spot 35 kilometre from. Jhajjar Kotli है ये फेमस पिकनिक स्पॉट है, 35 किलोमीटर कहाँ से है? जम्मू से है। ये कौन से रिवर के है? झज्जर रिवर के ऊपर, जब झज्जर रिवर के ऊपर। Ranveshwar temple is devoted to which deity? जो रणवेश्वर टेम्पल है कौन से भगवान को समर्पित है? तो रणवेश्वर टेम्पल किसको है? लॉर्ड, लॉर्ड शिवा को। कौन से भगवान की डाइटी है जी? लॉर्ड शिवा की डाइटी है, जिसको बनाया गया था रणवीर सिंह के द्वारा। इसका शासनकाल से 1856 से लेके 1885 के बीच शासन रहा महाराजा रणवीर सिंह का। रणवीर सिंह का शासन रहा, इसी शासनकाल में इसको बनाया गया था। लेकिन कब बनाया गया था? 1880 में।
Amarnath cave is dedicated to which deity? जो अमरनाथ का केव है ये डेडिकेटेड है किस, कौन से डाइटी के लिए, कौन से भगवान को समर्पित है? तो लॉर्ड शिवा को, लॉर्ड शिवा को। जब हम अमरनाथ में जाते हैं तो कौन सा पास आता है रास्ते में? महागुनस पास आता है। महागुनस पास को करके हम अमरनाथ केव में जाते हैं और अमरनाथ अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में आता है ये। और महागुनस जो है पास है, इसका जो हाइट है वो थ्री ट्रिपल एट मीटर है। Raghunath ji temple by built by, जो रघुनाथ जी टेम्पल है ये बुल्ट कहा गया था, किसके द्वारा बनाया गया था? ये महाराजा गुलाब सिंह के द्वारा। इसको फाउंडेशन रखा गया था 1851 में, लेकिन कंप्लीट कराया गया था महाराजा हरि सिंह के द्वारा, महा-, महाराजा रणवीर सिंह के द्वारा, महाराजा रणवीर सिंह के द्वारा 1857 में इसको कंप्लीट किया गया था। Nishat Bagh is situated on the bank of, जो निशांत बाग है ये कहाँ पे स्थित है? ये डल लेक के किनारे। ये किसके द्वारा बनाया गया था? अली मर्दान खान के द्वारा, अली मर्दान खान। ये कब बनाया गया था? 1933 में बनाया गया था। ये नूर जहां के भाई, ब्रदर इन लॉ, जो जहांगीर के जो थे ब्रदर इन लॉ, उनके लिए बनाया गया था Nishat Bagh. Which is the gateway of the famous wildlife sanctuary of Dachigam? जो Dachigam famous wildlife sanctuary है उसका गेटवे कौन सा है? तो वह है Harvan garden. Harvan garden is the gateway of
First chief justice of Jammu and Kashmir high court. जो Jammu and Kashmir high court जो 1928 में महाराजा हरि सिंह के द्वारा एस्टेब्लिश की गई थी, उसके जो चीफ जस्टिस कौन थे जो उसको अपॉइंट किया गया था महाराजा हरि सिंह के द्वारा, वो थे लाला कंवर सेन। लाला कंवर सेन को अपॉइंट किया गया था महाराजा हरि सिंह के। जो महाराजा हरि सिंह थे इनका टेन्योर रहा था 1925 से लेकर नाइनटीन, 1946 के बीच में, और इसमें 1928 में ही एस्टेब्लिश की गई थी Jammu and Kashmir high court, high court. और उसमें जो चीफ, फर्स्ट जो चीफ जस्टिस थे उसको इलेक्ट किया गया था महाराजा हरि सिंह के द्वारा लाला कंवर सेन को। Who ruler resist attack and invasion of Timur strongly in Jammu? जो कौन से रूलर थे जिसने जो जम्मू में अटैक किया था तैमूर ने, तो उसने रेजिस्ट किया था और उनके आक्रमण का रोक दिया था, वो कौन थे हमारे? वो थे हमारे मलदेव। कौन थे? मलदेव।
जो मलदेव का था, इसका शासन कब से कब तक रहा था? 361 से लेके 1400 एडी के बीच में शासन रहा मलदेव का। ये देव डायनेस्टी के रूलर थे। और किसके बेटे थे ये? ध्रुव देव के बेटे थे। In which year Maharaja Gulab Singh finally acquired Kashmir? कौन से सन में जो महात्मा गांधी, महाराजा गुलाब सिंह ने जो फाइनली एक्वायर कर लिया था Kashmir को, तो कब किया था, एक्वायर किया था? मार्च 1846 को। मार्च 1846 को। तो कौन सी ट्रीटी हुई? ट्रीटी ऑफ अमृतसर, 16 मार्च, मार्च नाइनटीन एटीन फोर्टी सिक्स को। ये ट्रीटी ऑफ कौन सी ट्रीटी के तहत किया था? Treaty of Amritsar. Muslim saint Roshan Shah Wali came to Jammu from where? जो मुस्लिम सेंट थे, संत थे, ये रोशन शाह वाली ये जम्मू आए थे, कहाँ से आए थे? वे अरब से आए थे। कहाँ से आए थे? अरब से। Who I awarded the title of Raja by Maharaja Ranjit Singh in 1820? उन्नीस सौ अठारह सौ बीस में जो महाराजा रंजीत सिंह के द्वारा किसको जो टाइटल दिया था, राजा का टाइटल, तो राजा का टाइटल किसको दिया था? महाराजा गुलाब सिंह को दिया था। किसको दिया था? महाराजा गुलाब सिंह को दिया था। तो Maharaja Gulab Singh ji the founder of Dogra dynasty के ये फाउंडर है। Dev ruler from 200 years service as the Mansabdari of Jammu Kashmir under which empire? जो डोगर देव रूलर थे उसने 200 साल तक सर्व किया था मनसादारी सिस्टम किसको? जम्मू के लिए। तो उस समय कौन से राजा के अंडर में आते थे ये? मुगल्स के। इन्होंने 200 साल तक, जो देव रूलर ने 200 साल तक सर्व किया था मनसादारी जम्मू से। Who was the first ruler of establish the strong dynasty in Jammu? वो कौन से पहले एक पावरफुल डायनेस्टी थी जम्मू Kashmir में एस्टेब्लिश की गई थी, किसके द्वारा की गई थी? वो की गई थी हमारे किसके द्वारा की गई थी? तो राजा बोध अर्जुन के द्वारा। राजा बोध अर्जुन के द्वारा एक स्ट्रांग डायनेस्टी एस्टेब्लिश की गई थी जम्मू में। इन्होंने तीन सौ सतासठ ईयर तक शासन किया था। Which king presented himself to defend the his territory from Alexander in 33 to 6 BC? तीन सौ छब्बीस बीसी में जो कौन से किंग थे उसने अपने आप को डिफेंड कर लिया था टेरिटरी को अलेक्जेंडर से, तो कौन से राजा थे हमारे? दामोदर दत्त। दामोदर दत्त ने ही डिफेंड कर लिया था, बचा लिया था, था अपने टेरिटरी को अलेक्जेंडर से।
Which among the following was not a part of Jammu kingdom under Gulab Singh till 1846? 1846 तक जो गुलाब सिंह जब एक राजा थे तो उस समय कौन सा जो हिस्सा पार्ट नहीं था गुलाब सिंह का? तो कौन सा पार्ट नहीं था? Kashmir. Kashmir ये एक पार्ट नहीं था डोगरा रूलर का। लेकिन जब 16 मार्च 1980 1846 में जब अमृतसर ट्रीटी ऑफ अमृतसर की हुई थी, उसी ट्रीटी में जो इसको पार्ट बना था Kashmir जम्मू का, और इसमें 75 लाख लेके ही ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा से महाराजा गुलाब सिंह ने इसको परचेज किया था Kashmir रीजन को। Who was appointed as the independent ruler of Jammu by Maharaja Ranjit Singh in 1820? 1820 में जो महाराजा, महाराजा रंजीत सिंह ने एक इंडिपेंडेंट रूलर बना दिया था, अपॉइंट किया था, वो कौन सा किंग था? किसको किया किंग किया था? वो गुलाब सिंह को, महाराजा गुलाब सिंह को एक इंडिपेंडेंट राजा बना दिया था 1820 में। Who reign is described as Dar ul Aman Adobe of peace in Rajatarangini. जो राजतरंगिणी है इसमें जो दर्शाया गया है किसको कहा है दारुल अमन जो अडोब ऑफ पीस, जो किसको, किसके शासनकाल को कहा है? तो कौन सा है? राज रंजीत देव। रंजीत देव के शासनकाल को ही कहा, कहा गया है अडोब ऑफ पीस दारुल अमन। Which place has got a importance from the archaeological point of view? वो कौन सी जगह है जो इंपॉर्टेंस रखती है आर्कोलॉजिकल व्यू से के हिसाब से? तो कौन सी वो जगह है? अखनूर है। वो कौन से है आर्कोलॉजिकल साइट से जो इंपॉर्टेंस रखती है वो कौन सी प्लेस है? अखनूर है। और मांडा साइड इसी में है। मांडा साइड जो आर्कोलॉजिकल साइट है, मांडा साइड ये कहाँ पे है? अखनूर में है, झेलम रिवर के किनारे। Who among the following book mention about Jammu regions? वो कौन सी बुक है जिसमें जम्मू का जिक्र किया गया है, जम्मू को दर्शाया गया है, जम्मू के बारे में बात की गई है? तो वो है अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी के में जो है जम्मू के बारे में बताया गया है। ये किसके द्वारा लिखी गई है? पनानी के द्वारा। पनानी के द्वारा लिखी गई है। राजतरंगिणी, राजतरंगिणी में जम्मू का जिक्र किया गया है। ये किसके द्वारा की है? कल्हण के द्वारा। और ताकिते उल हिंद ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गया अलबरूनी के द्वारा। अलबरूनी के द्वारा लिखी गई है। इसमें जम्मू का इसमें मेंशन किया है जम्मू के बारे में। तो ऑल ऑफ द जिस सभी बुकें हैं ये इसमें मेंशन किया गया है जम्मू के बारे में। आंसर रहा हमारा all the, all of the above.
The Anglo Sikh war ended with which treaty? जो एंग्लो सिख वार हुई थी कौन सी ट्रीटी से, ट्रीटी के बाद ख़त्म हुई थी, जो कौन सी ट्रीटी हुई थी उस समय? तो ट्रीटी ऑफ लाहौर। कौन सी ट्रीटी हुई थी, कौन सी बार एंग्लो सिख वार जब ख़त्म हुई तो ट्रीटी में कौन सी हुई थी? लाहौर की ट्रीटी हुई थी। कब हुई थी? नौ मार्च, नौ मार्च और 1846 को हुई थी ये ट्रीटी। महाराजा दलीप सिंह और किसके किसके बीच में? ब्रिटिश के बीच में हुई थी। Which treaty was notoriously known as the sale of Kashmir? कौन सी ट्रीटी को जाना जाता है सेल ऑफ Kashmir? वो है treaty of Amritsar. Treaty of Amritsar को ट्रीटी ऑफ सेल भी कहा जाता है। ये ये 16 मार्च 1846 को ट्रीटी हुई थी। Which city is called the winter capital of Jammu and Kashmir? वो कौन सी सिटी है जो विंटर कैपिटल है jammu kashmir की? तो कौन सी है वो विंटर कैपिटल? जम्मू। जो समर कैपिटल कहाँ पे है? श्रीनगर में। Dhar dynasty in Jammu was taken over by which dynasty in 1840? अठारह आठ सौ चालीस एडी में जो धार डायनेस्टी ने टेकन ओवर किया था वो कौन सी डायनेस्टी थी? वो धार डायनेस्टी के बाद कौन सी डायनेस्टी आई थी? वह देव डायनेस्टी, हमारे देव डायनेस्टी। ये क्वेश्चन आठ सौ चालीस से लेके आठ सौ चालीस से लेके 1816 एडी के बीच में इसने शासन किया था धार डायनेस्टी ने। और Suraj Dhar is the founder of Dhar dynasty, Suraj Dhar. Dhruv Dev gave shelter to which warrior in 1703? 1703 में जो ध्रुव देव ने किसको शेल्टर दिया था, वो कौन सा पर्सन था? वो बंदा बहादुर, बंदे बहादुर को शेल्टर दिया था। और जो ध्रुव देव थे ये किसके, इसके बेटे कौन थे? इसके बेटे थे हमारे रंजीत सिंह, रंजीत देव जी द सन ऑफ ध्रुव देव। और इसका शासनकाल कब से कब तक था ध्रुव देव का? 1703 से लेके 1733 के बीच शासन काल रहा था ध्रुव देव का। इसके बेटे थे Ranjit Dev. Which, when did Kalhana complete writing of Rajatarangini? जब कल्हण के द्वारा राजतरंगिणी लिखी गई थी उसके उस समय शासनकाल किसका चल रहा था? तो किसका शासनकाल चल रहा था? ये था लोहारा डायनेस्टी। लोहारा डायनेस्टी के जय संग्राम, जय संग्राम के द्वारा शासनकाल चल रहा था। क्या जय, जय सीमा का शासनकाल चल रहा था, जय सीमा। और कब से 1848 और 50 एडी के बीच कंप्लीट किया गया था जय सीमा के शासनकाल में कल्हण ने राजतरंगिणी को।
Chashma Shahi garden in Kashmir was built in the year. जो चश्मा शाही गार्डन है Kashmir में, जो बनाई गई थी, किसके द्वारा बनाई गई थी, ये कब बनाई गई थी? अली मर्दान खान के द्वारा बनाई गई थी अठारह सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में, अली मर्दान खान के साथ, अली मर्दान खान। और शासन कहाँ किसका था? जहांगीर का शासन था उस समय। In which year Afghan rule establish in Kashmir? कौन से सन में जो अफगान ने रूल एस्टेब्लिश किया था जम्मू Kashmir में? तो सत्रह सौ, सत्रह सौ तिरवंजा में, सत्रह सौ तिरपन एडी में जो शासनकाल एस्टेब्लिश किया था अफगान ने। और कब से कब से चला था ये? 1819 के बीच तक। 1819 के बाद सिख शासन आया था, Sikh ruler. In which year Kashmir become a part of Sikh empire? Sikh empire कब बना था ये पार्ट? 1819 के बीच। 1819 के में ये शासन था, कब तक चला था ये? 1846 तक। इसके बाद डोगरा रूलर आया था, डोगरा रूलर का स्टेब्लिश किया गया था महाराजा गुलाब सिंह के द्वारा। The period of Sikh ruler in Kashmir was, जो सिख रूलर का पीरियड था Kashmir में तो क-, कब से कब तक था ये? 1819 से लेकर 1846 के बीच में। Afghan governor of Kashmir was, जो अफगान गवर्नर थे Kashmir में तो वो कौन थे? अब्दुल्ला खान। अब्दुल्ला खान जी द फर्स्ट गवर्नर। कौन से कौन गवर्नर थे? फर्स्ट गवर्नर थे ये, फर्स्ट गवर्नर थे ये। वो टोटल कितने? 28 गवर्नर रहे थे अफगान के। अफगान के टोटल कितने थे? 28 गवर्नर रहे थे जो फर्स्ट थे। और Jabbar Khan ji the last. Added to the Sikh empire by the which army general? जो लद्दाख को सम्मिलित कर लिया था द सिख एम्पायर के साथ में, वो मिलिट्री जनरल के द्वारा। वो कौन से मिलिट्री जनरल थे जिसके द्वारा जो लद्दाख को ऐड कर लिया था सिख एम्पायर के साथ में? तो वो कौन थे? वो जनरल जोरावर सिंह थे। जनरल जोरावर सिंह के द्वारा जो है लद्दाख को ऐड कर लिया था, मिला लिया था सिख एम्पायर के साथ में। When did Maharaja Hari Singh become the king of Jammu and Kashmir? कब महाराजा हरि सिंह कब बने थे जम्मू Kashmir के महाराजा? तो कब बने थे? 1925। 1925 में बने थे। इनका शासन 1925 से लेकर 1946 तक ये किंग रहे थे डोगरा डायनेस्टी के महाराजा, last king of Dogra dynasty. When was the Quit India movement started? जो क्विट इंडिया मूवमेंट है जो स्टार्ट किया गया था, ये कब स्टार्ट किया गया था quit India movement? 1946। Quit India movement start कब हुआ था Kashmir में? 1946 को स्टार्ट हुआ था। लेकिन जो एक क्विट इंडिया मूवमेंट था, जो क्विट इंडिया मूवमेंट था, ये है quit Kashmiri movement. Quit Kashmiri movement 1946 को जो स्टार्ट किया गया था, लेकिन जो क्विट इंडिया मूवमेंट था, क्विट इंडिया मूवमेंट ये किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? ये किया गया था महात्मा गांधी के द्वारा, महात्मा गांधी के द्वारा स्टार्ट किया गया था 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट। जहां बात हो रही है क्विट कश्मीरी मूवमेंट, ये स्टार्ट किया गया था 1946 में। In which year Tibetan religious leader sought refuge in India due to the Chinese invasion in Tibet? जब चाइनी, चाइनीज ने आक्रमण किया था तिब्बत के ऊपर, तो जो चा-, तिब्बत रिलीजियस लीडर थे उन्होंने रिफ्यूज किया था इंडिया के रिफ्यूजीज को, स्टार्ट किया था इंडिया के रिफ्यूजीज को। वो कौन से सन में किया था, शरण दी थी उन्होंने, तो कौन से 1959, 59 में जो चाइना ने आक्रमण किया था तिब्बत के ऊपर, तो जो है चा-, तिब्बतियन रिलीजियस लीडर थे उन्होंने इंडियन को शरण दी थी, इंडियन को 1959 में। When were the election five Praja Sabha held for the first time in Kashmir? जो प्रजा सभा की इलेक्शन हुई थी Kashmir में, तो फर्स्ट टाइम कब हुई थी? 1934 में। 1934 में इसमें क्या किया था, 33 जो मेंबर्स थे इसमें इलेक्टेड किए गए थे, और इसमें 30 मेंबर जो है इसमें क्या नॉमिनेटेड किए गए थे इस सभा में, और 12 जो एक्स ऑफिसो, 12 एक्स ऑफिसो मेंबर्स रखा गया था प्रजा सभा में। When did the Indian launch the complaint to UNA security for Pakistan aggression? India ने जो लॉन्च की थी यूएनओ में, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी में पाकिस्तान के खिलाफ जो लॉन्च की थी कंप्लेन, कब की थी इसने? तो कब की थी इसने लॉन्च? 1 जनवरी 1948 में इसने एक कंप्लेन पाकिस्तान के खिलाफ डाली थी सिक्योरिटी काउंसिल में। Sheikh Abdullah took oath as a prime minister of Kashmir in which year? जो शेख अब्दुल्ला थे इन्होंने शपथ ली थी प्राइम मिनिस्टर की, Kashmir के प्राइम मिनिस्टर की, कौन से सन में ली थी, कौन से ईयर में ली थी इसने? 17 मार्च 1948 में। When was the state of Jammu Kashmir added to the union, Indian Union? जो jammu kashmir जो स्टेट थी इसको मिला लिया गया था, ऐड कर लिया था इंडियन यूनियन के साथ में, तो कब किया गया था? 26 अक्टूबर 1947 को। इसमें क्या था, इंस्ट्रूमेंट ऑफ सेशन हुआ था, साइन किया गया था महाराजा हरि सिंह और इंडियन, इंडियन के साथ, इंडिया के साथ में, इसमें 26 अक्टूबर 1947 को, और इसी के साथ में जो है jammu kashmir स्टेट को मिला लिया गया था इंडियन के साथ, इंडिया के साथ में।
Who initiated the demonstration against Hari Singh for the first time in Kashmir? तो किसने जो डेमोन्स्ट्रेशन जो है महाराजा हरि सिंह के खिलाफ शुरुआत की थी डेमोन्स्ट्रेशन की, तो किसके जो पहली बार जो है शेख अब्दुल्ला, जो शेख अब्दुल्ला थे इन्होंने प्रदर्शन किया था सबसे पहले जो Kashmir में हरि सिंह के खिलाफ में। तो सबसे पहले किसने किया था? शेख अब्दुल्ला ने प्रदर्शन किया था हरि सिंह के खिलाफ में। The battle of fought between the armies of India and Pakistan for Kashmir, जो लड़ाई लड़ी गई थी इंडियन आर्मी के साथ के और पाकिस्तान आर्मी की Kashmir के लिए, तो कौन सी बैटल थी? The battle of Salteng. Battle of Salteng लड़ी गई थी Kashmir के लिए, जो इंडियन आर्मी के साथ में, इंडियन आर्मी और पाकिस्तान आर्मी के बीच में ये बैटल हुई थी Kashmir के लिए 7 नवंबर 1947 को। What was the winter capital of Ladakh during Dogra ruler? जब डोगरा रूलर था उस समय जो विंटर कैपिटल होती थी वो लद्दाख की कहाँ होती थी? वो थी स्कर्दू में। स्कर्दू में कैपिटल होती थी लद्दाख की winter capital. Which was the submitted to Hari Singh in 1944 at Mujahid Manzil by Sheikh Abdullah. जो शेख अब्दुल्ला के द्वारा मुजाहिद मदल मंजिल जो है 1947 को हरि सिंह के को सबमिट कराया था, वो क्या था? वो था नया Kashmir प्लान। ये सौंपा था नया Kashmir प्लान, जिसको क्या कहते हैं? न्यू Kashmir भी कहते हैं, न्यू Kashmir. ये हरि सिंह को सौंपा था 1944 को शेख अब्दुल्ला के द्वारा। Who first established Hari Singh High School and the college in Jammu and Kashmir? जो किसके द्वारा स्थापित किया गया था हाई स्कूल और कॉलेज jammu kashmir में, तो किसके द्वारा किया गया था? महाराजा प्रताप सिंह। महाराजा प्रताप सिंह के, के द्वारा किया गया था। इसका शासन 1885 से लेके था 1940, 1925 के बीच में। The Gandhara School of Art was influenced by the art from which of the following European country? जो गंधार स्कूल ऑफ आर्ट था ये प्रभावित हुआ था कौन से यूरोपियन कंट्री के कौन से आर्ट से? तो जो कौन सा कंट्री था यूरोपियन का, वो था ग्रीस। जो गंधार स्कूल ऑफ आर्ट किससे प्रभावित हुआ था? ग्रीस, यूरोपियन कंट्री है ग्रीस। जो गंधार स्कूल में है कौन से स्टोन का इस्तेमाल किया जाता था? इसमें ग्रे स्टोन का। गंधार स्कूल ऑफ आर्ट में जो है ग्रे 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 स्टोन का इस्तेमाल किया जाता था। लेकिन जो है मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट, जो मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट है इनमें रेड स्टोन का, मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट, इसमें कौन से स्टोन का इस्तेमाल किया जाता था? इसमें रेड स्टोन का।
Which Indian Indian America mathematicians has been awarded the 2023 International Prize in Statistics? जो इंडियन इंडिया और अमेरिका का जो मैथमेटिशियन था जिसको दिया अवार्ड दिया गया 2023 का इंटरनेशनल प्राइज ऑफ स्टैटिक में, वो कौन थे? राधा कृष्णा राव। राधा कृष्णा राव अमेरिका और इंडिया के दोनों को ये अवार्ड दिया गया था। Who was elected as the president of Constitution Assembly of Jammu and Kashmir? President कौन थे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के जम्मू कश्मीर के? तो गुलाम गुलाम मोहम्मद सादिक। जो गुलाम मोहम्मद सादिक थे ये प्रेसिडेंट रहे थे Constitution Assembly of Jammu and Kashmir. इसमें दिया गया है Constitution Assembly of Jammu and Kashmir. लेकिन जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ऑफ इंडिया है, जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ऑफ इंडिया है उसके प्रेसिडेंट कौन रहे थे? जो है इलेक्टेड, जो नॉमिनेटेड प्रेसिडेंट थे वो थे डॉक्टर सच्चेदिन सिन्हा, डॉक्टर सच्चेदिन सच्चानंद सिन्हा। लेकिन जिसको जो इलेक्टेड किया गया था बाद में, बाद में इसको नॉमिनेटेड किया गया था, वो कौन थे? नॉमिनेटेड हो गए सच्चिदानंद सच्चिदानंद सिन्हा, और जो इलेक्टेड थे वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ऑफ इंडिया के बात हो रही है जहां, लेकिन वहां Constitution Assembly of Jammu and Kashmir के गुलाम मोहम्मद सादिक प्रेसिडेंट रहे थे। The first amendment act of Jammu and Kashmir constitution came into in force in, जो पहला अमेंडमेंट एक्ट था जम्मू कश्मीर में संविधान में जो आया था, कब उसे लागू किया गया था? तो उसको 26 जनवरी 1960 को किया गया था। कब किया था? जनवरी 1960 में। जो भारत का संविधान है जो कब जो लागू किया गया था, जो लास्ट असेंबली मीटिंग हुई थी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली ऑफ इंडिया की, इसमें छब्बीस छब्बीस नवंबर 1949 को हुई थी, ये लास्ट मीटिंग हुई थी। लेकिन भारत का जो संविधान है लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को। ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बात हो रही है, जहां कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बात हो रही है तो जहां हुआ था 26 जनवरी 1950 को जो इनेक्ट हुआ था हमारा जम्मू कश्मीर में first amendment. Samadhi Gurdwara was built in the memory of Maharani Chand Tara wife of Maharaja. जो महाराजा की वाइफ थी महारानी चांद कौर, जो इसकी समाधि थी, इसकी याद में जो समाधि गुरुद्वारा है जो किसके द्वारा बनाया गया था, वो है खड़क सिंह के द्वारा। समाधि गुरुद्वारा ये खड़क सिंह के द्वारा बनाया गया था, किसकी याद में? महाराजी महारानी चांद कौर के याद में, जो वाइफ थी महाराजा की।
The Patthar mosque was built in 1623 AD by, जो पत्थर मॉस्क्यू है, मॉस्क्यू है ये, ये बनाया गया था 1623 में, जो किसके द्वारा बनाया गया था? नूर जहां के द्वारा बनाया गया है, नूर जहां के द्वा-, के द्वारा बनाया गया है। और शालीमार गार्डन, जो शालीमार गार्डन है ये किसके द्वा-, किसके लिए बनाया गया था? ये बनाया गया था नूर जहां के लिए बनाया गया था। महाराजा कि-, किस कौन थे? महाराजा जहांगीर की ये वाइफ थी।